हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Deepika और stay healthy with Deepika में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
omlet तो आपने बहुत तरीके के खाए होंगे और बहुत बार खाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके लिए स्पैनिश omelette की रेसिपी लेके आई हूँ बिल्कुल एक बूंद ऑयल में। वैसे तो स्पैनिश omelette ऑयल में ही बनता है, लेकिन उसमें ऑयल ज़्यादा लगता है जिस तरीके से हम बनाते हैं। लेकिन आज हम बिल्कुल एक बूंद ऑयल में बनाएंगे। आप चाहो तो बिना ऑयल के भी बना सकते हैं, यानी एक बूंद ऑयल की भी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। उसकी भी टिप्स मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है। तो एक आलू लेना है, बिल्कुल अच्छे से इसे मैश कर लेना है। एक आलू हमारा काफ़ी हो जाता है और इसको रख देंगे हम साइड में, बिल्कुल भी इसमें गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। अब ले लेंगे एक मिक्सिंग बोल और इसमें दो egg तोड़ के हम डाल लेंगे। जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगी या सुबह का breakfast है, बहुत ईजिली बहुत जल्दी इस omelette को आप बना सकते हैं। साथ ही जो egg खाते हैं उनके लिए तो बहुत ही हेल्दी breakfast है ये। तो ये देखिए दो egg मैंने इसमें डाल लिए हैं। ज़्यादा मसाले इसमें हम नहीं डालेंगे, बस मैं थोड़ा सा इसमें नमक डाल रही हूँ और साथ ही थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ, जिससे बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमने 15 से 30 सेकंड तक अच्छे से इसे फेंटना है ताकि जो हमारा omelette बने बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बने और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने। तो ये देखिए अच्छे से हमने इसे फेंट लिया है और इसमें हम डाल देंगे जो बॉईल किया हुआ egg था, हमने जो मैश किया था वो इसमें हम डाल देंगे। अगर मेरे तरीके से spanish omelette एक बार आपने बना के खा लिया ना, तो आप हमेशा से ही यही omelette बना के खाओगे। साथ ही बिल्कुल less oil का है तो आप ऐसे ही omelette बना के खाया करोगे। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ही ट्राई करना जो लोग egg खाते हैं। अब इसमें बिल्कुल बारीक कट करके मैंने छोटा सा प्याज डाल दिया है, साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है। आप चाहो तो थोड़ी सी कसूरी मेथी भी इसमें डाल सकते हैं टेस्ट को और भी ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए। और ये देखिए इनको भी हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लेंगे एक नॉन स्टिकी पैन। अगर ये देखिए आपके पास नॉन स्टिकी है ना, तो आप ऐसे बिना ऑयल के ग्रीस के भी बना सकते हैं, ये बिल्कुल भी नीचे से नहीं चिपकेगा। लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें ऑयल लगा रही हूँ, एक बूंद जितना, बस ग्रीस हमने किया है, ज़्यादा ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगा। मैं पहले ही बता रही हूँ, अगर नॉन स्टिकी बर्तन है तो बिना ऑयल के भी ये बन सकता है, ये नीचे बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। तो ये देखिए हमने इसमें फैला देना है अच्छे से और ढक के बिल्कुल एक से डेढ़ मिनट तक हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देना है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से जब ये पक जाएगा ना, नीचे से ऐसे हिला के देखोगे तो थोड़ी सी क्रिस्पी साउंड इसके नीचे से आएगी। तो ऐसे हल्के से हमने प्लेट लेनी है और ऐसे पलट देना है। बहुत ही ईजिली ये पलटा जाता है, बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपकता है।
दूसरी साइड से भी ऐसे ही हम रख के इसे इसकी सिकाई कर लेंगे, पका लेंगे। ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता, बिल्कुल दो मिनट में हमारा बनके तैयार हो जाता है आलू, अगर पहले से ही ये बॉईल है तो। तो ये देखिए नीचे से भी क्रिस्पी साउंड इसकी आ रही है। अब इसको हम कर लेंगे एक प्लेट में सर्व, और सर्व करने का मैं आपको तरीका बताती हूँ कैसे करना है जिससे ये और भी ज़्यादा सुंदर लगे प्लेट में रखा हुआ। ये देखिए दोनों साइड से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी इसका कलर आ चुका है। और ये देखिए इसको कट मैं करती हूँ, इस तरीके से हमने इसे कट करना है पिज्ज़ा की तरह, ताकि ये दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। तो ये देखिए इस तरीके से कट करने के बाद हमारा जो omelette बना है बहुत ही टेस्टी बना है, बहुत ही मज़ेदार बना है, साथ ही बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.